दोस्तों, खूबसूरती, सौंदर्य, attraction power, सम्मोहन पावर अपने अंदर अगर आप चाहते हैं जगाना, बढ़ाना, तो आज के इस वीडियो को देखते रहिए। हम आपको कुछ ऐसे उपाय के बारे में बताएंगे जिन्हें अगर आप करते हैं तो आप अपने अंदर attraction power, सम्मोहन पावर आप बहुत ही ज़्यादा मात्रा में बढ़ा पाएंगे और आप देखेंगे कि लोग आपसे कैसे अट्रैक्ट होते हैं। दोस्तों, अगर आप ये आपके साथ ये होता है कि अगर आप कहीं जा रहे हैं, कहीं किसी के साथ खड़े हैं, कहीं पार्टी में गए हैं, किसी फंक्शन में गए हैं, नॉर्मली भी आप घर से बाहर गए हैं, किसी भी चीज़ में आप ये फ़ील करते हैं कि लोग जो हैं वो आपसे अट्रैक्टिव फ़ील नहीं करते, लोग आपकी तरफ अट्रैक्ट नहीं होते, आपके पास आकर बात नहीं करना पसंद करते, किसी भी तरह से जो है आपके अंदर attraction power की कमी आप फ़ील कर रहे हैं, तो आज हम आपको कुछ कमाल के उपाय बताने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के आप उन उपायों को जानिए, सुनिए और उनमें से एक भी अगर आप करते हैं तो आपको लाभ देखने को मिलेगा। और अगर आप चाहें तो आप सभी उपाय को एक साथ भी कर सकते हैं, उसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो दोस्तों देखिए, हर कोई चाहता है कि वो उसके अंदर जो है वो attraction power आए, वो अट्रैक्टिव फील करे, लोग जो हैं मतलब उसकी तरफ अट्रैक्ट हों, ये सभी चाहते हैं। तो उसके लिए अगर आप कुछ उपाय करें तो जल्दी से जल्दी आप अपने अंदर जो है attraction power को बढ़ा सकते हैं और लोगों को अपनी तरफ आकर्षित कर सकते हैं, अट्रैक्ट कर सकते हैं। तो चलिए जानते हैं पहला उपाय क्या है। पहला उपाय है, अट्रैक्शन बढ़ाने के लिए आपको एक मोर पंख लेना है, उसे रेशमी कपड़े में लपेट कर रख देना है और जब भी आप घर से बाहर जाएं तो उस मोर पंख को अपने साथ लेकर आपको जाना है। इससे हर कोई आपकी तरफ अट्रैक्ट होगा, आपसे बात करने के लिए बेचैन होगा। दूसरा उपाय, attraction power बढ़ाने के लिए आप क्या करें, शुद्ध केसर मार्केट में मिलता है वो ले लीजिए। उसके बाद आप क्या करें कि उसे आप गुलाब जल से या गंगा जल से भिगो कर रख दीजिए और रोज़ नहा कर उस केसर का तिलक लगाइए और जब भी आप बाहर जाते हैं तब भी आप उस केसर का तिलक लगाकर आप बाहर जाइए, आपको लाभ मिलेगा। तीसरा उपाय यह है कि attraction power बढ़ाने के लिए हत्था जोड़ी की जड़ मार्केट में मिलती है, जो पूजा सामग्री दुकान होती है ना, वहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो वहाँ से ये हत्था जोड़ी की जड़ जो है ये आपको खरीद कर लाना है और जब भी आप कहीं भी जाते हैं तो इसे आप अपने साथ लेकर आप बाहर निकलिएगा, आपको लाभ देखने को मिलेगा, attraction power में बढ़ोतरी आपको देखने को मिलेगी। तो चौथा उपाय है attraction power बढ़ाने के लिए इत्र या फिर परफ्यूम। इत्र या फिर परफ्यूम अपने नाभि में आप लगा कर निकलिए, घर से निकलने से पहले आप खुद इसका रिजल्ट देख पाएंगे। पांचवा उपाय है गुरुवार के दिन जब मूल नक्षत्र पड़े, ये बात आपको ध्यान देना है कि गुरुवार का दिन हो और मूल नक्षत्र हो उस दिन, तो उस दिन आपको क्या करना है कि केले के पेड़ की जड़ को लेना है और उसे सिंदूर के साथ पीस कर आपको रख लेना है और जब भी आप कहीं जाते हैं तो इसका तिलक आपको लगाना है। याद रखिए, आपको मैं एक चीज़ बता दूं कि ये नॉर्मल तिलक नहीं होता है, ये वशीकरण तिलक होता है। इसका लाभ आपको सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है, लोग बहुत ही ज़्यादा मात्रा में अट्रैक्ट होते हैं आपसे।
इसका बहुत ज़्यादा लाभ देखने को मिलता है attraction power बढ़ाने के मामले में, सम्मोहन शक्ति बढ़ाने के मामले में। तो ये जो उपाय हैं इनमें से एक भी अगर आप करते हैं तो भी आपको रिज़ल्ट देखने को मिलेगा, अगर आप सभी उपाय को एक साथ करते हैं तो भी आपको रिज़ल्ट देखने को मिलेगा। तो कैसा लगा ये इन्फॉर्मेशन ज़रूर बताइएगा।